सुप्रभात बच्चों, कल मैं आपको पाठ पढ़ा रही थी मेरा बचपन। आज मैं आपको इसके प्रश्न उत्तर करवाऊंगी। प्रश्न एक, कलकत्ता के मोहल्लों में कैसे घर होते थे? जो कलकत्ता के मोहल्ले थे उनमें किस प्रकार के घर होते थे? तो कैसे घर होते थे? इसका आंसर है, कलकत्ता के मोहल्लों में हर घर में आगे पीछे खुले बरामदे होते थे और सभी घरों की छतें बड़ी बड़ी होती थी। जो कलकत्ता के मोहल्ले में हर घर कैसे होते थे? हर घर में आगे पीछे खुले बरामदे होते थे और सभी घरों की छतें बड़ी बड़ी होती थीं। प्रश्न दो, मझली भाभी को क्या शौक था? मझली भाभी को अपने घर के बरामदों और छतों पर पिंजरे लटकाने का शौक था। मझली भाभी को क्या शौक था? अपने घर के बरामदों और छतों पर पिंजरे लटकाने का शौक था। प्रश्न तीन है, लेखक को घर के सभी बड़ों से डांट पड़ी क्यों? लेखक को अपने घर के सभी बड़ों से डांट क्यों पड़ी थी? क्यों पड़ी थी? क्योंकि लेखक ने एक दिन गिलहरी और दूसरे बंद पक्षियों को आजाद कर दिया था। इस कारण उन्हें अपनी मझली भाभी और अपने घर के सभी बड़ों से बहुत डांट सुननी पड़ी। क्या होगा इसका आंसर? लेखक को घर के सभी बड़ों से डांट पड़ी क्यों? क्यों पड़ी थी उनको? क्योंकि एक दिन उन्होंने गिलहरी और दूसरे बंद पक्षियों को आजाद कर दिया था। इसके कारण उन्हें मझली भाभी और परिवार के बड़ों से बहुत डांट सुननी पड़ी। प्रश्न चार है, लेखक ने किसे आजाद कर दिया? किसे आजाद कर दिया? लेखक ने गिलहरी और दूसरे बंद पक्षियों को आजाद कर दिया। लेखक ने गिलहरी और दूसरे बंद पक्षियों को आजाद कर दिया। क्वेश्चन नंबर फाइव, डांट पड़ने पर भी लेखक क्यों प्रसन्न थे? यानी लेखक को जब डांट पड़ी उसके कारण भी वो प्रसन्न थे। क्यों प्रसन्न थे? तो डांट पड़ने पर भी लेखक प्रसन्न थे क्योंकि पिंजरे में बंद प्राणियों को उन्होंने आजाद कर दिया था। क्यों प्रसन्न थे लेखक? क्योंकि उन्होंने पिंजरे में जो बंद प्राणी थे उनको आजाद कर दिया था। इस कारण लेखक प्रसन्न थे। तो बच्चों, ये प्रश्न उत्तर समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।